दोस्तों, आप सभी का इस कहानी के दूसरे भाग में स्वागत है। हेलो, यश बंसल बात कर रहे हैं। रोहन आज काफ़ी बेहतर महसूस कर रहा था तो उसने आज यश को फ़ोन किया। हेलो, हाँ मैं यश बोल रहा हूँ, आप कौन? यश ने पूछा। मैं रोहन मेहरा बात कर रहा हूँ, रोहन ने अपना तारुफ कराया। ओह अच्छा, कैसे हो अब तुम? यश फ़ौरन उसे पहचान गया था। मैं काफ़ी बेहतर महसूस कर रहा हूँ। प्लास्टर तो अभी रहेगा कुछ टाइम तक, पर हाँ घाव काफ़ी भर गए हैं, रोहन ने मुस्कुरा कर जवाब दिया। अच्छा, ये तो अच्छी बात है, जल्दी रिकवर कर रहे हो, गुड। यश भी बदले में मुस्कुरा दिया। हाँ, वो दरअसल माँ ने आपको और आपकी फैमिली को खाने पे इनवाइट किया है, अगर आप लोग आएंगे तो हमें बहुत अच्छा लगेगा। दरअसल हम आपको सही से धन्यवाद भी नहीं बोल पाए, रोहन ने कहा। अरे सचमुच इसकी बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, मैंने कोई इतना बड़ा काम नहीं किया है। मेरी जगह कोई और भी होता तो शायद वो भी यही करता। सो प्लीज़ थैंक यू बोलकर शर्मिंदा मत करो यार, यश ने उसे आराम से कहा। बहुत लोग थे वहाँ, किसी ने भी मदद नहीं की थी। और प्लीज़ आप लोग आएंगे तो हमें बहुत अच्छा लगेगा, जब भी आपको टाइम मिले आप आइएगा ज़रूर, रोहन ने आग्रह किया। अच्छा ठीक है, हम ज़रूर आएंगे, पहले तुम ठीक हो जाओ, यश ने इस बार मुस्कुरा कर कहा। थैंक यू, और मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कभी भी आ सकते हैं, मैं एड्रेस सेंड करता हूँ, रोहन खुश होते हुए बोला। ओके, यश ने कहा। ओके बाय, रोहन ने कहा और फ़ोन रख दिया। यश बस उन लोगों की सादा दिली पे मुस्कुरा दिया। रिया आज की बात को सोचते सोचते घर पहुंच गई। उसके जहन से यश की दो शहद सी मीठी दो शहद सी बोलती आंखें निकल ही नहीं रही थी। आ गई तू? मैं चाय बनाने जा रही थी, तेरे लिए भी बना दूं? शैला जी ने सोफे पे गुमसुम बैठी रिया से पूछा। हाँ मम्मी, बहुत तेज़ सिर में दर्द हो रहा है, रिया ने कहा। अच्छा ठीक है, मैं तेरे लिए चाय लाती हूँ, तू तब तक दवाई ले ले, शैला जी ने कहा और किचन की तरफ चली गई। रिया यूं ही सोफे पे लेट गई। उसके जहन में पर्दे पर फिर वही फिल्म चलने लगी जब वो गिरी थी और यश उसके ऊपर था। नहीं नहीं नहीं, ये सिर्फ एक एक्सीडेंट था, मैं ये बिल्कुल नहीं सोचूंगी, रिया ने खुद से ही पक्का करके कहा। क्या नहीं सोचेगी? अंजलि ने सामने वाले सोफे पे बैठते हुए पूछा। को कुछ नहीं, ऐसे ही, रिया ने झटके से उठते हुए कहा। अच्छा, अंजलि ने उसे शक की निगाहों से देखा। हाँ दी, बस वो मेरा बॉस इतना परेशान करता है ना, तो बस वहीं के रही थी।
तो बस वही सोच रही थी कि मैं वो चीज़ नहीं सोचूंगी, बस काम पर ध्यान दूंगी। रिया ने बात बनाई। अच्छा वैसे मम्मी ने उसे आई I mean mean, उसकी फैमिली को खाने पे इनवाइट किया है। अंजलि ने टेबल से मैगजीन उठाते हुए आराम से कहा। क्या? क्यों? रिया हौले से चीखी। क्यों मतलब? अरे भाई उसने रोहन की जान बचाई है, thank you तो बनता है ना। बस ये डिनर पार्टी उसी लिए। अंजलि ने पल भर को मैगजीन से निगाह हटाकर रिया को देखते हुए कहा और फिर से मैगजीन देखने लगी। रिया बस मुंह बनाकर रह गई। उधर यश बस मुस्कुराकर उस एहसास को जी रहा था जब वो रिया के करीब था। हेलो मिस मेहरा। रिया यश की टेबल से फाइल उठा रही थी, तभी उसे किसी की आवाज़ सुनाई दी। उसने पलट के देखा तो राकेश शर्मा क्लाइंट ऑफिस के अंदर आ चुका था। आप यहाँ? रिया को उसका आना बिल्कुल अच्छा नहीं लगा था क्योंकि आज यश लेट था और वो इस वक्त अकेली थी ऑफिस में। हाँ जी, वो क्या है ना, मैं यहाँ से गुजर रहा था तो सोचा मिस्टर बंसल से मिलता चलूँ। राकेश ने मक्कारी से झूठ बोला, पर सर अभी आए नहीं हैं। आप जब वो आ जाएंगे मैं बता दूंगी, तब तक आप प्लीज़ वेटिंग एरिया में वेट कर लीजिए। रिया ने सपाट लहजे में कहा। कोई बात नहीं, मैं यहीं कंफर्टेबल हूँ। राकेश ने दांत दिखाते हुए कहा और एक चेयर पे बैठ गया। रिया को बेहद गुस्सा आया, पर वो क्लाइंट था इसीलिए वो कुछ ज़्यादा बोलना नहीं चाहती थी, इसीलिए दांत भींचकर फाइल देखने लगी। राकेश ढीठेपन से रिया को देखे जा रहा था और रिया उसकी गंदी नज़रें अपने बदन पे महसूस कर रही थी और अपने गुस्से को कंट्रोल करने की कोशिश कर रही थी। मिस्टर शर्मा, मुझे लगता है अब आपको जाना चाहिए, मुझे बहुत सारा काम करना है। अब रिया की बर्दाश्त जवाब दे गई थी। मिस मेहरा, आप मुझे जाने के लिए कह रही हैं, आप जानती हैं ना मेरी इस कंपनी के साथ क्या रिलेशन है। शायद राकेश को ये बात पसंद नहीं आई, इसीलिए वो तुनक कर बोला, सर आपके रिलेशन इस कंपनी के साथ हैं, मुझे इस चीज़ से कोई लेना देना नहीं है। मैं यहाँ पे सिर्फ एक एम्प्लॉई हूँ जो यहाँ काम करने आती है और मेरे काम में ये और मेरा काम ये बिल्कुल नहीं है कि मैं यहाँ अपना काम छोड़कर आपके साथ बैठकर टाइम स्पेंड करूँ। रिया फटी ही पड़ी थी। आखिर तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम मुझसे इस तरह बात करोगी? राकेश ने रिया का हाथ पकड़ते हुए गुस्से से कहा। रिया राकेश की ऐसी हरकत पर हैरानी से आंखें फाड़े उसे देखती रह गई। वो उससे अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश करने लगी। हाँ है उसमें इतनी हिम्मत कि वो तुमसे इस इस तरह से बात करे। बिल्कुल, बल्कि तुम ऐसे इंसान सॉरी बल्कि तुम जैसे इंसान से तो इससे भी बुरी तरीके से बात करनी चाहिए। अब अगर अपनी सलामती चाहते हो तो फ़ौरन मेरे ऑफिस से निकल जाओ और दोबारा अपनी ये घटिया शक्ल मत दिखाना। यश ने ऑफिस में आते हुए बेहद गुस्से से उसे वार्निंग देते हुए कहा। राकेश ने रिया का हाथ छोड़ दिया। वो यश के इस तरह आने से हड़बड़ा गया था। मिस्टर बंसल, ये ये मुझसे बहुत बदतमीजी से बात कर रही थी, इसे बताइए कि राकेश अपनी चोरी पकड़ी जाने पर सारा इल्ज़ाम रिया पे डालना चाहता था। Shut up and get out, get out, I said get hell out of here. Yash गुस्से से चीखा। एक पल को सारा ऑफिस सहम सा गया। रिया चुपचाप आंखों में आंसू लिए उसी जगह खड़ी रही। राकेश अब फ़ौरन वहाँ से निकल गया। ये लो पानी पियो। यश ने रिया की तरफ गिलास बढ़ाया। नहीं पीना मुझे, रिया ने अपनी भीगी पलकों को उठाकर गुस्से से कहा। यश चुपचाप बैठ गया। उसे पता था कि रिया अभी बहुत गुस्से में है। विकास अभी अभी उसे समझा कर गया था। रिया बस रोती रह गई। रिया पानी पी लो। इस बार यश ने थोड़ा इल्तिजा में सॉरी इस बार यश ने थोड़ी इल्तिजा के लहजे में कहा। मैंने कहा ना मुझे नहीं पीना। रिया ने गुस्से से यश का हाथ झटका जिससे गिलास नीचे गिरकर टूट गया। पागल हो गई हो तुम। यश को भी अब गुस्सा आ गया था। उसे पहले ही रिया पे गुस्सा था कि उसने राकेश को ऑफिस में आने ही क्यों दिया। हाँ हो गई हूँ पागल मैं, इसके और इसके ज़िम्मेदार आप हैं। इनफैक्ट जो भी हुआ है उसके ज़िम्मेदार आप ही हैं। ना आप मुझे उस दिन अकेले उस राकेश को हैंडल करने भेजते और ना ही ये सब कुछ होता। पर नहीं, आपको तो बदला चाहिए था ना। मैंने उस दिन आपको थप्पड़ जो मार दिया था। रिया खड़ी होकर रोते हुए बोली। यश को अब वाकई अपनी ज्यादती का एहसास हुआ। हाँ चाहिए मुझे बदला, क्योंकि आज तक मुझे किसी ने थप्पड़ नहीं मारा। यश ने रिया की आंखों में देखते हुए कहा। ठीक है, बदला चाहिए ना आपको, तो ये लीजिए, मार लीजिए आप भी थप्पड़। रिया ने अपने आंसू साफ किए और उसके सामने आंख बंद करके खड़ी हो गई। यश बेसाख्ता मुस्कुरा दिया। सोच लो अभी भी। यश ने एक मौका और दिया। हाँ मारें आप। रिया ने आंखों को और कस के बंद कर लिया। मैं खुद को तैयार करने लगी हूँ। यश उसके पास गया और धीरे से उसका गाल चूम लिया। रिया जो थप्पड़ लगने की उम्मीद कर रही थी, यश के होठों की नरमाहट को जब उसने महसूस किया तो फ़ौरन आंखें खोल दी। यश का चेहरा उसके चेहरे के बिल्कुल सामने था। रिया के दिल ने एक बीट मिस की। वो हैरत से अपनी पूरी आंखें खोल कर यश को देख रही थी। यश की आंखों में एक अलग ही जगह।
यश की आंखों में एक अलग ही जहां आबाद था और होठों पर एक बेहद दिल फरेब मुस्कुराहट नाच रही थी। रिया ने उसे हल्का सा धक्का दिया और अपना बैग उठाकर तेज़ी से ऑफिस से बाहर निकल गई। यश उसकी इस हरकत पर अब खुलकर मुस्कुरा दिया। रिया अपने बिस्तर पर लेटी आज के बारे में सोच रही थी। उसका हाथ अचानक ही गाल पे पहुंच गया। उसने एक झुरझुरी सी ली। ये क्या हुआ था आज? क्या किया था यश ने? वो तो मुझे मारने वाला था ना, फिर ये और क्यों किया उसने ये? और जब उसने मुझे छुआ तो मुझे बुरा क्यों नहीं लगा, जैसे राकेश के हाथ पकड़ने पे लगा था। और मेरा दिल अभी भी उस बात को याद करके क्यों तेज़ धड़क रहा है? रिया के जहन में बस यही सवाल चल रहे थे। वो आज जल्दी घर आ गई थी। घर वालों के सवाल का उसने बस एक ही जवाब दिया कि उसकी तबीयत ठीक नहीं है। उसने फैसला किया कि वो अभी दोबारा ऑफिस नहीं जाएगी। उधर यश उसका लाल हैरान चेहरा सोच सोच कर मुस्कुरा रहा था। उसकी बड़ी बड़ी हिरनी जैसी खूबसूरत आंखें जिनमें बेइम्तिहा हैरानी थी। यश को उन्हें सोचकर बहुत अच्छा एहसास हो रहा था। यश को अगले दिन का बेसब्री से इंतज़ार था। वो उसे बताना चाहता था कि वो उसके लिए क्या महसूस करने लगा है। उसने आज रिया को जाने दिया था, उसे रोकने की कोई कोशिश नहीं की थी, पर रिया अगले दिन गई ही नहीं। ना सिर्फ अगले दिन बल्कि अगले तीन चार दिन नहीं गई। यश उसे कॉल करना नहीं चाहता था, वो उससे सामने सामने बात करना चाहता था, पर रिया आ ही नहीं रही थी। यश रोज़ उसका इंतज़ार करता। अब उसने हार कर उसे कॉल किया। रिया ने ऑफिस जाने से इनकार कर दिया। घर वालों ने पूछा तो उसने तबीयत ख़राब का बहाना बना दिया। वो घर पर तो थी पर बेचैन सी थी, बैठे बैठे खो सी जाती थी। अंजलि को गड़बड़ लग रही थी। उसने पूछा भी पर रिया टाल गई। यश ने रिया को कॉल किया, बेल जा रही थी पर रिया उठा ही नहीं रही थी। यश ने दो तीन बार कॉल किया पर रिया ने नहीं उठाया। रिया ने जब यश का नंबर फ़ोन पर जगमगाता देखा तो हड़बड़ा गई। उसने फ़ोन नहीं उठाया। वो यश से किस तरह बात करेगी भला? यश को अब बेहद गुस्सा आ रहा था। तभी कुछ सोचकर एक शरारती मुस्कुराहट उसके होठों पर खेल गई। क्या? रिया के हाथ से प्लेट छूट गई जब उसने सुना कि शाम को यश और उसकी फैमिली डिनर के लिए आ रहे हैं। हाँ तो इसमें इतना घबराने वाली क्या बात है? सारे अखरोट गिरा दिए, चल अब उठा इन्हें। शैला जी ने उसे नाराज़गी से देख कर कहा, मम्मी एक बार मुझे तो बता देती। रिया अब अनमने ढंग से अखरोट उठाने लगी। क्या बताते तुझे, यश का अभी फ़ोन आया था, अभी तो बताया उसने, सरला जी ने कहा और रोहन के कमरे में चली गई। रिया ज़मीन पर ही परेशान सी बैठ गई। अब तेरी खैर इसी में है कि तू मुझे सच बता दे। अंजलि ने उसके सिर पे हल्की सी चपत लगाते हुए कहा, कैस, कैसा सच दी? रिया ने उठते हुए कहा, देख अब ज़्यादा मत बन, कुछ तो हुआ है जो तू छुपा रही है। तू बिल्कुल ठीक है, फिर ऑफिस क्यों नहीं जा रही है? और ये यश के आने का सुनकर हाथ से प्लेट क्यों छूट गई तेरी, बता। आज अंजलि ने भी सच सुनने का फैसला कर लिया था। अब रिया को बचने को कोई रास्ता नज़र नहीं आया तो उसने राकेश वाली बात बता दी। बस यश के किस कहने वाली बात को छुपा गई। बस उसने उस बात में ये भी जोड़ दिया कि उसने यश से बदतमीजी की, जिस वजह से वो यश का सामना नहीं करना चाहती। अंजलि सुनकर पहले परेशान हुई, पर जब उसने सुना कि यश ने उसे बाहर निकाल दिया तो वो निश्चिंत हो गई और रिया को समझाकर किचन में चली गई। रिया ने एक लंबी सांस बाहर छोड़ी। थैंक यू भगवान जी, बचा लिया दी से आज तो। रिया शुक्र अदा करती अपने रूम में आ गई। अब बस वो ये सोच रही थी कि वो यश का सामना कैसे करेगी। यश विकास और आशीष बंसल जी सॉरी यश विकास और आशीष बंसल जी के साथ रिया के घर टाइम से पहुंच गया था। आशीष जी सारी बातों से अनजान थे। अब यश ने जब उन्हें यहाँ आने के लिए बोला तो वो हैरान रह गए, क्योंकि पहले वो कभी यश के किसी दोस्त या किसी जानने वाले के यहाँ भी नहीं गए थे। उन्होंने काफ़ी सवाल किए जिसका जवाब यश के बजाय विकास ने दिया। वो हैरान थे पर वो खुश भी थे कि उनके बेटे ने एक अच्छा काम किया है, क्योंकि वो चलने को तैयार हो गए थे। इसीलिए वो चलने को तैयार हो गए थे। विकास को वैसे भी अंजलि से मिलने का बहाना चाहिए था, इसीलिए वो तो सुनते ही रेडी हो गया। सूरज मेहरा और सरला जी ने उनका बहुत अच्छे से स्वागत किया। रोहन भी व्हील चेयर पे बैठकर उनको कंपनी दे रहा था। विकास और आशीष जी उनके हाल चाल पूछ रहे थे, जबकि यश की नज़रें रिया को ढूंढ रही थी। विकास भी अंजलि के लिए बेचैन नज़र सा आ रहा था। नमस्ते। अंजलि ट्रे में पानी लेकर ड्राइंग रूम में आई और सबको नमस्ते किया। विकास को जैसे सुकून मिल गया, वो सबको पानी देने लगी। जब वो विकास के पास आई तो विकास की धड़कनें बढ़ने लगी। वो बस अंजलि को ही देखे जा रहा था। अंजलि ने जब उसे खुद की तरफ देखते पाया तो उसका दिल ज़ोरों से धड़का। उसने निगाहें झुका ली और ट्रे उसके आगे कह दी, थैंक यू. विकास ने ग्लास उठा लिया। यही है रिया जो <clears throat> सॉरी यही है रिया, जो एस की पीए है। आशीष जी ने अंजलि को ध्यान से देखते हुए इशारा करके पूछा। यश ने जब रिया का नाम सुना तो उसकी धड़कनों की रफ्तार तेज हो गई। नहीं नहीं, ये तो मेरी बड़ी बेटी अंजलि है, रिया अंदर है, मैं बुलाता हूँ। पता नहीं कहाँ रह गई, सूरज जी ने आशीष जी को बताया और रिया को आवाज़ देने लगे। यश की नज़रें दरवाजे पे टिक गई। रिया किचन में खड़ी थी। सूरज जी की आवाज़ देने पर वो खुद को तैयार करती ड्राइंग रूम में आ गई। नमस्ते, रिया ने दोनों हाथ जोड़कर कहा। उसकी नज़रें झुकी हुई थी। वो गलती से भी यश की तरफ नहीं देखना चाहती थी और यश तो बस रिया को ही देखे जा रहा था। रॉयल ब्लू कलर के सिंपल से सूट में वो बहुत प्यारी लग रही थी। रोहन जो यश से कुछ पूछने वाला था, यश को रिया को खोया देखकर मुस्कुरा दिया। तो यश, आप यहीं रहते हैं हमेशा से? रोहन ने फ़िलहाल पूछना ही बेहतर समझा, क्योंकि अभी तो उसने ही नोटिस किया था, कोई और करता तो दिक्कत हो सकती थी। हाँ हाँ, हम लोग शुरू से यहीं रह रहे हैं, यश ने रिया से नज़रें हटाते हुए कहा। यश, रोहन और विकास अब आराम से बात कर रहे थे। बीच बीच में यश रिया को देख लेता, पर रिया अपनी नज़रें नीचे ही करके बैठी रही। उसका चेहरा लाल होता जा रहा था, जबकि अंजलि चाय बनाने किचन में चली गई। आशीष जी अब रिया से भी थोड़ी बहुत बात कर रहे थे, जिसका रिया जवाब दे रही थी। अब रिया भी अंजलि की मदद का बोलकर किचन में आ गई। चाय के बाद भी वो लोग बातें करते रहे। रिया और अंजलि किचन में खाने की तैयारी कर रही थी। खाना रेडी हो गया था। अंजलि सबको बुलाने चली गई, जबकि रिया सारा खाना टेबल पर लगाने लगी। सब लोग अब खाना खाने बैठ गए थे। रिया और यश आमने सामने थे। यश ने जानबूझकर वो जगह चुनी थी। रिया चुपचाप अपनी प्लेट पे झुक गई। उधर अंजलि सबको सर्व कर रही थी। विकास को बहुत प्यारी लग रही थी, सिंपल सी खूबसूरत सी लड़की। यश ने पहले तो रिया की अपनी तरफ देखने का इंतज़ार किया, पर जब रिया ने देखा ही नहीं तो यश ने टेबल के नीचे से अपना पैर रिया के पैर से टच किया। रिया जो चावल खा रही थी, यश के टच करने पर उसे ठसका सा लग गया। उसकी नज़र अचानक ही यश की तरफ उठ गई। यश मुस्कुरा दिया। रिया ने फ़ौरन अपनी नज़रें झुका ली। अंजलि ने रिया को पानी दिया। अब ठीक है? अंजलि ने पूछा। रिया ने हाँ में सिर हिला दिया। यश बस हल्के से मुस्कुराता रहा, जबकि रिया का दिल खाने से उचाट हो गया था। रिया सबसे पहले खाने की टेबल से उठी। खाने के बाद चाय का दौर चला। यह सब पूरे हक के साथ रिया को देख रहा था और रिया उसकी नज़रें खुद पर महसूस करके शर्म से सिमटी जा रही थी। वो अब भूल से भी यश की तरफ नहीं देख रही थी। रोहन क्या है, सॉरी रोहन, क्या मैं तुम्हारा घर देख सकता हूँ, अगर तुम्हें दिक्कत ना हो तो? यश ने रिया से बात करने की एक तरकीब निकाली। हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं, रिया आपको घर दिखाएगी। जाओ रिया, यश को घर दिखा दो। विकास सर, आप भी चाहो तो जा सकते हैं साथ में। रोहन ने खुले दिल से इजाज़त दी। रिया यश की चतुराई पे हैरान रह गई। अब उसे गुस्सा आ रहा था। उसने एक नाराज़ निगाह यश पर डाली। चलिए सर, आओ दी, आप भी आ जाओ। विकास सर प्लीज़ आइए ना। अब रिया ने सबको न्योता दे दिया। वो चारों नीचे घूमने लगे। विकास को अंजलि की संगत बहुत भली लग रही थी। वो उन्हें मगन सी सब चीज़ दिखा रही थी। विकास चीज़ों को कम और अंजलि को ज़्यादा देख रहा था। यश और रिया बस पीछे पीछे चल रहे थे। यश थोड़ा रिया के साथ साथ चलने लगा तो रिया घबरा कर अंजलि के साथ हो ली। यश ने घूर के रिया को देखा। ये रिया का कमरा है, अंजलि ने एक कमरे को दिखाते हुए कहा। भाई आप लोग देखो, मुझे मिस मेहरा से एक फ़ाइल के बारे में डिस्कस करना है। वैसे भी ये आ नहीं रही हैं और वो इम्पॉर्टेंट है, यश ने विकास से कहा। रिया ने चौंक कर यश को देखा। वो तो बस उसकी चतुराई पे हैरान हुई जा रही थी। हाँ ओके, तू जा, मुझे अंजलि जी दिखा देंगी घर, है ना अंजलि जी? विकास खुद कोई बहाना करके अंजलि के साथ अकेले टाइम स्पेंड करना चाहता था। उसे इससे अच्छा मौका भला कहाँ मिलता, इसीलिए वो आराम से मान गया। उन तीनों ने हैरत से विकास को देखा। जी, अंजलि ने छोटा सा जवाब दिया। विकास और अंजलि सीढ़ियों से ऊपर चढ़ गए, जबकि यश ने रिया का हाथ पकड़ा और उसे कमरे में खींच लिया। रिया इसके लिए तैयार नहीं थी। वो उसकी बाँह से जा टकराई। क्या कर रहे हैं आप ये सब कुछ? रिया ने तुनक कर कहा और उससे अपना हाथ छुड़ाने लगी। यश ने बेहद नरमी में उसका हाथ छोड़ दिया था। ऑफिस क्यों नहीं आ रही हो? यश ने हाथ बांधकर सीरियस लहजे में पूछा, जैसे उसे पता पता नहीं कि वो क्यों नहीं आ रही थी। मैं नहीं आऊँगी अब ऑफिस, रिया ने अपने हाथों को देखते हुए हठी लहजे में कहा। क्यों? यश ने फिर उसी लहजे में पूछा। रिया को वो पल फिर से याद आ गया जब यश ने उसका गाल चूमा था। रिया का हाथ अपने आप ही गाल पर पहुंच गया। रिया ने फ़ौरन अपना हाथ नीचे कर लिया, पर यश ने देख लिया था। वो खुल के मुस्कुरा दिया। वो उसके करीब चला गया। डर रही हो मुझसे? यश ने उसके कान के पास सरगोशी की। रिया घबरा कर पीछे हटने लगी। यश ने भी अपने कदम रिया की तरफ बढ़ा दिए। रिया और पीछे हो गई। यश और आगे बढ़ा। रिया और पीछे हुई और बेड से टकरा कर बेड पर ही गिर पड़ी। यश ने अपने कदम नहीं रोके। वो भी रिया के ऊपर झुक गया। रिया का दिल तेज रफ्तार से धड़कने लगा। हाल तो यश के दिल का भी यही था। डरना चाहिए भी तुम्हें, और मैं बदला सूद समेत लेता हूँ, यश ने रिया की आंखों में झांकते हुए कहा और झुककर दूसरा गाल भी चूम लिया और उसके चेहरे के पास ही रुक गया। रिया उसकी सांसें महसूस कर सकती थी। रिया शॉक्ड रह गई। उसकी बड़ी बड़ी आंखें और बड़ी हो गई और चेहरा शर्म से लाल हो गया। ये दूसरी बार था जब यश ने उसे चूमा था और वो कुछ नहीं कर पाई थी। ये कैसा बदला ले रहे है, ये कैसा बदला ले रहा था वो। रिया का दिल बाहर आने को तैयार था। यश अब उस पर से हट गया था। रिया जैसे होश में आई। इस बार वो ऐसे ही उसे जाने नहीं देगी, ऐसा सोचकर रिया उठ खड़ी हुई। आपकी हिम्मत कैसे हुई मुझे चूमने की? रिया को बुरा नहीं लगा था और ना ही गुस्सा आ रहा था। वो जानबूझकर गुस्सा कर रही थी, इसीलिए वो गुस्से वाले लहजे में बोली। यश ने उसे दो पल देखा, फिर दोबारा उसका गाल चूम लिया। ऐसे, यश ने आराम से कहा और बाहर निकल गया। बाहर जाकर वो रिया की बेवकूफ़ी पे मुस्कुरा दिया। रिया ठगी सी मुंह खोले खड़ी रह गई। उधर विकास अंजलि को एक टक देखे जा रहा था। अंजलि उसे कुछ दिखा रही थी, पर विकास का ध्यान अंजलि पर था, इसीलिए वहाँ टेबल पर रखे वॉश पर विकास का हाथ लग गया और वो नीचे गिर कर टूट गया। अंजलि ने चौंक कर देखा। सॉरी, वो मेरा हाथ लग गया, विकास शर्मिंदा सा बोला। आपको कहीं लगी तो नहीं? अंजलि ने फिक्रमंद लहजे में पूछा और उसका हाथ अपने हाथों में लेकर देखने लगी। विकास उसकी फ़िक्र पर मुस्कुरा दिया। हाँ लगी है ना, पर वहाँ नहीं जहाँ आप देख रही हैं, विकास ने खोए हुए लहजे में कहा। फिर कहाँ लगी है? अंजलि ने सवालिया नज़रों से विकास को देखा। यहाँ, विकास ने अपने दिल पे उंगली रखते हुए कहा। जी? अंजलि ने हैरानी से आंखें बड़ी करते हुए कहा। जी, आई लव यू, विकास ने आखिर बोल ही दिया। उसे डर था कि कहीं मैंने देर कर दी तो अंजलि को कोई चुरा ना ले जाए। अंजलि तो बस बिना पलकें झपकाए विकास को देखे जा रही थी। उसके दिल की धड़कनें लगातार बढ़ती जा रही थी। आप आराम से सोच लीजिए, कोई जल्दी नहीं है, पर प्लीज़ सोचिएगा ज़रूर, विकास के लहजे में इल्तिजा आ गई। वो फिर चुपचाप नीचे चला गया। अंजलि अभी भी ऐसे ही शॉक्ड सी खड़ी रह गई। बंसल फैमिली चली गई थी। आशीष जी को मेहरा फैमिली बहुत पसंद आई थी। सादा से लोग, बनावट से परे। यश और विकास भी रोहन से काफ़ी हिल मिल गए थे।
उनके जाने के बाद अंजलि और रिया दोनों की ही हालत एक जैसी थी। दोनों खामोश और खोई खोई सी थी, इसीलिए दोनों ही एक दूसरे की हाल को नोट कर पाई। रिया खोई सी अंजलि के पास झूले पे बैठ गई। चांदनी रात थी। रिया, एक बात पूछूं? अंजलि ने चांद को देखते हुए रिया से कहा। हाँ दी पूछो। रिया ने भी अपनी नज़रें आसमान में गड़ा दी। ये तेरे विकास सर कैसे आदमी हैं? अंजलि ने पूछा। विकास सर वो तो बहुत अच्छे इंसान हैं, उन्हें कई बार मेरी हेल्प की है। अपने भाई जैसे तो बिल्कुल नहीं है, घमंड तो नाम को नहीं है, सॉफ्ट स्पोकन है। पर आप क्यों पूछ रही हैं? रिया ने अंजलि की तरफ देखकर तफसील से जवाब दिया और साथ ही सवाल भी कर दिया। वो दरअसल उन्होंने आज मुझे प्रपोज़ किया है, अंजलि ने अटकते हुए रिया को बताया। क्या रियली? रिया खुशी से चिल्लाई। क्या करती है रिया की बच्ची, मम्मी सुन लेंगी। अंजलि ने रिया को प्यार से चपत लगाते हुए कहा। ओके ओके, फिर आपने क्या कहा? रिया ने बेबसी से पूछा। कुछ भी नहीं अभी तो, अंजलि ने मासूमियत से जवाब दिया। दी मैं आपकी जगह होती तो पक्का हाँ कर देती, रिया ने मस्त होकर कहा। मम्मी पापा मान जाएंगे ना? अंजलि ने रिया को देखते हुए पूछा। उन्हें मैं मना लूँगी, आप तो हाँ करो, रिया ने अंजलि का हाथ पकड़कर इल्तिजाई लहजे में कहा। ओके, अंजलि ने नज़रें झुकाकर कहा। ओके, रिया ने हैरानी और खुशी से उसकी बात दोहराई, जैसे कंफर्म कर रही हो, लेकिन अभी किसी को कुछ मत बताना। अंजलि ने उसे उंगली दिखाते हुए कहा। ठीक है बाबा, नहीं बता रही। I I am so happy for you. Riya मुस्कुराकर अंजलि के गले लग गई। अंजलि भी सुकून से मुस्कुरा रही थी। विकास बेसब्री से अंजलि के फ़ोन का इंतज़ार कर रहा था। वो पूरी रात सो भी नहीं पाया। वो यश से ये बात शेयर करना चाहता था, पर फिर वो कुछ सोच कर रुक गया। उधर अंजलि ने सुबह विकास से बात करने की सोची और आराम से सो गई। उसे भी विकास अच्छा लगा था, पर वो बहुत थोड़ी कंफ्यूज थी। पर रिया से बात करके वो इत्मीनान हो गई थी। रिया अंजलि के लिए खुश थी, पर अपनी उलझन का कोई हल नहीं निकाल पा रही थी। वो पूरी रात सही से सो भी नहीं पाई। जब भी सोती उसे यश अपने करीब महसूस होता और वो फ़ौरन उठ जाती। पर यश आराम से मुस्कुराते हुए नींद की आगोश में था। उसने पहले सोचा था कि वो रिया को अपने जज्बात बता देगा, पर रिया को परेशान करने में उसे मज़ा आ रहा था। वो उसे थोड़ा और परेशान करना चाहता था। वो चारों ही मोहब्बत की दुनिया में कदम रख चुके थे। विकास, तुमने शादी के बारे में क्या सोचा है? आशीष जी ने सुबह नाश्ते की टेबल पर गुमसुम बैठे विकास से पूछा। जी, विकास ने चौंकते हुए कहा। यश ने पहले आशीष जी को देखा और फिर विकास को। हम्म, कोई है पसंद? आज पता नहीं आशीष जी उनकी शादी की सॉरी, आज पता नहीं आशीष जी को उनकी शादी की क्यों चढ़ी थी। वो वो डैड। दरअसल विकास अटका। डैड, भाई को अंजलि जी पसंद हैं, यश ने जूस का सिप लेते हुए कहा। यश ने जानबूझ के जी जानबूझ के जी जी को खींचा। यश ने कल ही विकास और अंजलि को नोट कर लिया था। विकास ने इसकी बात पर हैरानी से इसको देखा, जबकि आशीष जी मुस्कुरा दिए। उन्हें खुद अंजलि बहुत पसंद आई थी और वो भी अंजलि के बारे में ही विकास से बात करना चाहते थे। अब उन्हें विकास की पसंद सुनकर अच्छा लगा था। विकास अब नज़रें झुकाए बैठा था और दिल ही दिल में यश को गाली दे रहा था। यश मज़े से जूस पी रहा था। तो ठीक है, मैं सूरज जी से बात करता हूँ, आशीष जी ने चेयर से उठते हुए कहा। यश भी उठ खड़ा हुआ, जैसे उसे यकीन था कि यही होगा। विकास को जैसे यकीन नहीं हुआ। उसके डैड को हैरानी से देखा। आशीष जी ने मुस्कुरा कर सिर हाँ में हिला दिया और अपने कमरे की तरफ चल दिए। विकास खुल के मुस्कुरा दिया। उसकी खुशी का तो ठिकाना ही नहीं रहा था। वो भाग कर यश के गले लग गया। यश बस खुशी से मुस्कुरा दिया। Thank you मेरे भाई, thank you. मैं तुझे बता भी नहीं सकता मैं कितना खुश हूँ, विकास ने यश से अलग होते हुए कहा। मैं भी बहुत खुश हूँ, यश ने मुस्कुरा यश ने मुस्कुरा कर कहा। वैसे तुझे कैसे पता लगा मेरी पसंद का? विकास ने उसके साथ चलते हुए पूछा। इस और मुस्क छुपाए नहीं छुपता भाई, यश ने विकास की तरफ देख कर कहा। अच्छा जी, वाह, तू तो बड़ा हो गया है, विकास ने खुश होते हुए कहा। जी अब चलें ऑफिस? यश ने पूछा। यस बॉस, विकास ने कहा और यश के साथ चल दिया। रिया का फ़ोन लगातार बज रहा था, पर वो उसे इग्नोर करके सोई रही। फ़ोन बज बज कर खुद ही बंद हो गया। अंजलि उसे उठाने आई तो उसका फ़ोन फिर से बज पड़ा। अंजलि ने यश का नाम देखा तो फ़ोन उठा लिया। दो चार औपचारिक बातों के बाद यश ने रिया का पूछा तो अंजलि ने रिया को उठाया। रिया उठ, देख यश जी का फ़ोन है, वो तुझसे बात करना चाहते हैं, अंजलि ने रिया के सिर से चादर हटाते हुए कहा। रिया ने जब यश का नाम सुना तो उसकी सारी नींद उड़ गई। वो उठकर बैठ गई। अंजलि ने उसे फ़ोन पकड़ाया और बाहर निकल गई। रिया ने कांपते हाथों से फ़ोन पकड़ा और कान पर लगा लिया। हेलो, उधर से यश की गंभीर आवाज़ आई। रिया रिया कुछ नहीं बोली। अगले एक घंटे में ऑफिस पहुंचो, वरना मैं तुम्हारे घर आ रहा हूँ, यश ने उसे धमकी वाले अंदाज में कहा। क्या? नहीं, मैं आ रही हूँ, रिया ने जल्दी से कहा और फ़ोन रख दिया। बेवकूफ़, डरपोक, यश ने फ़ोन की स्क्रीन को देखते हुए कहा और मुस्कुरा दिया। रिया जल्दी से तैयार होकर स्कूटी की चाबी लेकर निकल गई। पीछे सरला जी उसे नाश्ते के लिए रोकती रह गई।
रिया भी आज दिल ही दिल में फैसला करती जा रही थी कि वो आज यश से साफ बात करेगी। रिया तेज कदमों से ऑफिस की तरफ चल दी। क्यों बुलाया है आपने मुझे यहाँ? रिया ने ऑफिस में आते हुए तेज लहजे में पूछा। क्योंकि जॉब करती हो तुम यहाँ और एग्रीमेंट के मुताबिक तुम बिना एप्लीकेशन के इतनी छुट्टी नहीं ले सकती। यश ने अपनी दोनों कोहनी टेबल पर टिकाई और हथेलियों को आपस में फंसाकर आराम से कहा, क्या चाहते हैं आप? ऑलरेडी इतना परेशान कर चुके हैं आप, अभी भी आपका दिल नहीं भरा? रिया को वाकई अब गुस्सा आ रहा था। नहीं, मैं तुम्हें पूरी ज़िंदगी ऐसे ही परेशान करना चाहता हूँ। मैं अपनी सारी ज़िंदगी तुम्हारे साथ ऐसे ही लड़ते हुए गुजारना चाहता हूँ और बुढ़ापे में हमारी लड़ाइयों के किस्से हमारे बच्चों को सुनाना चाहता हूँ। ये चाहता हूँ मैं मिस रिया मेहरा, मैं तुम्हें मिसेस रिया बंसल बनाना चाहता हूँ। यश ने उसके करीब आते हुए कहा। रिया जो गुस्से में आई थी, ये सुनकर उसका सारा गुस्सा कहाँ चला गया पता ही नहीं चला। वो तो बस एक टक यश को बेयकीनी से देखे जा रही थी। यश ने रिया के नरम हाथों को अपने मजबूत हाथों में लिया। क्या तुम परेशान होने के लिए रेडी हो? रिया ने अपने हाथ उसके हाथ से निकाल लिए। यश की जुबान को ब्रेक लग गई। उसकी उम्मीद जैसे टूटने लगी। रिया बिना किसी भाव के दरवाजे की तरफ बढ़ गई। यश का दिल डूबने लगा। रिया दरवाजे के पास जाकर पलटी। थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा आपको, रिया ने कहा और मुस्कुरा कर बाहर भाग गई। यश उसके इकरार पर खुशी से झूम उठा, पर अपनी खुशी के बीच किसी ने भी दरवाजे में सटे साय के आंसुओं को नहीं देखा। रिया नॉक की आवाज़ से हाल में यानी प्रेजेंट में लौट आई। अपनी ज़िंदगी के खूबसूरत लम्हों को सोचते हुए उसके लब भी मुस्कुरा उठे थे, पर खुद को हॉल में पाकर उसके लबों से मुस्कुराहट पल में गायब हो गई। आ जाओ। रिया ने अपनी आंखों को रगड़ डाला। दरवाजे पे रोहन था, वो अंदर आ गया और अफसोस से रिया को देखने लगा। रिया, क्या तुमने ये फैसला सोच समझ कर लिया है? रोहन ने उसके सामने बैठते हुए बेहद नर्म लहजे में पूछा। Don't worry भैया, मैं इस फैसले से पीछे नहीं हटूंगी। रिया ने एक जहरीली मुस्कान अपने होठों पर सजाई। रोहन बस अफसोस से उसे देखता गया, फिर चुपचाप उठकर अपने कमरे में आ गया। लो, आने वाला है वो दिन भी मिस्टर बंसल, जब ये रिया मेहरा मिसेस बंसल बनेगी। यही तो चाहते थे ना तुम? लो, अब ये होने वाला है। रिया की आंखों में फिर से आंसू आ गए।
मैं तो उसके लायक नहीं हूँ ना, मैं तो धोखेबाज हूँ, धोखा किया है मैंने, मजाक उड़ाया है उसकी मोहब्बत का, तो उसने हाँ क्यों की? यश को जब पता लगा कि रिया ने हाँ कर दी है तो वो तंज कसता हुआ बोला। उसे याद था जब उसने रिया को शादी के लिए पूछा था और रिया ने मुस्कुराकर इकरार कर दिया था। पूरे दिन खुशी से झूमा था वो, हर चीज़ प्यारी लग रही थी उसे। और अब प्लीज़ यश, बच्चों जैसी बातें मत करो, ये वक्त ऐसी बातों का नहीं है, बच्चों का सोचो। अंजलि दी का कुछ पता नहीं कब तक वो कोमा से बाहर आएंगी, आएंगी भी या नहीं। ये कहते हुए रोहन का गला रोंद गया। विकास जीजू तो जैसे दुनिया से कट कर ही रह गए हैं। अंकल की तबीयत भी तुम्हें अच्छे से पता है, ऐसे में अगर तुम भी ऐसी बातें करोगी तो कैसे होगा सब कुछ। बच्चे अलग परेशान हैं, रिया के साथ रहते हैं तो माँ को भूल जाते हैं। उनसे ये हक मत छीनो, रोहन ने नम आँखों से कहा। मैं कौन होता हूँ हक छीनने वाला, मेरा तो खुद सब छिन गया है। यश ने इतना कहा और बच्चों के कमरे में आ गया। दोनों बच्चे थक कर सो गए थे। यश ने प्यार से दोनों के सिर पे हाथ फेरा। दोनों ही बच्चों के सिर से ममता की छाँव उठ गई थी। कुछ ही दिनों में बच्चे मुरझा से गए थे। साहिल तो फिर भी थोड़ा बड़ा था, पर शौर्य अभी बिल्कुल ही नादान था। यश की आंखों में नमी तैर गई। पाँच साल बाद पापा ने यश को बुलाया था। वो हार्ट पेशेंट थे, उन्हें अटैक आया था। उन्हें अब अपनी ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं रह गया था, इसीलिए वो यश को अपने पास देखना चाहते थे। वो भी अब उन्हें ऐसी हालत में और नाराज़ नहीं करना चाहता था, इसीलिए चुपचाप दुबई से फ़्लाइट पकड़कर अपनी बीवी और बच्चे के साथ इंडिया आ गया था। पाँच साल बाद उसने वापस अपने घर में कदम रखा था। यश खुश तो नहीं, लेकिन मुतमईन था। उन्होंने यश को माफ़ कर दिया था। शायद सब कुछ नॉर्मल होने वाला था, सिवाय यश के। अंजलि और विकास भी अब पुरानी बात को नहीं दोहराना चाहते थे जो जख्म लग चुके थे। उनकी कोई भरपाई तो नहीं थी, लेकिन उन्हें कुरेदना भी ठीक नहीं था, इसीलिए सब नॉर्मल ही थी, सिवाय रिया के। उसके जख्म फिर से हरे हो गए थे, जिन्हें वो किसी को दिखाना नहीं चाहती थी, इसीलिए उसने खामोशी की चादर ओढ़ ली थी। अंजलि शॉपिंग पे जा रही थी तो यश की बीवी ने भी साथ चलने की फरमाइश की। अंजलि ने चुपचाप हाँ कह दी, क्योंकि वो रिश्ते को सही करना चाहती थी, भले ही डैड की वजह से वो ये कर रही थी, पर कर रही थी। यश की बीवी भी शायद यही चाहती थी। वो खुशी खुशी अंजलि के साथ शॉपिंग पे चली गई। साहिल और शौर्य को वो डैड के पास छोड़ गई, क्योंकि बच्चों के साथ शॉपिंग करना बेहद मुश्किल हो जाता। आशीष जी शौर्य को देखकर खुश हो गए थे। बच्चों से भला क्या नाराज़गी। उन्होंने शॉपिंग की और साथ बैठकर कॉफ़ी पिया। अंजलि को यश की बीवी अच्छी लगी थी और शायद दया के काबिल भी। अंजलि अब उसके साथ कंफर्टेबल हो गई थी, या यूँ कहो कि दोनों ही एक दूसरे से कंफर्टेबल हो गई थी। पर कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। आते हुए उनका एक ट्रक से एक्सीडेंट हो गया। यश की बीवी ने मौके पर ही दम तोड़ दिया, जबकि अंजलि कोमा में थी। आशीष जी का परिवार एक बार फिर बिखर गया था। मेहरा परिवार का भी यही हाल था। एक बहू की अर्थी उठी थी तो दूसरी बहू हॉस्पिटल में ज़िंदगी और मौत के बीच लटक गई। मेहरा परिवार भी उनके दुख में शामिल था। विकास की तो जैसे जान पर ही बनाई थी, जबकि यश ने चुप्पी साध ली थी। रिया बस सबको संभालने में ही लगी थी, सिवाय यश के। बच्चे अब रिया के करीब हो गए थे। वो रिया के साथ रहते तो माँ को उतना याद नहीं करती। रिया शौर्य से उतना प्यार तो नहीं दे पाई थी, सॉरी रिया शौर्य को उतना प्यार तो नहीं दे पाई थी, पर हाँ फिर भी उसका ख्याल रख रही थी। जब से अंजलि कोमा में गई थी, विकास का आधे से ज़्यादा दिन हॉस्पिटल में ही गुजरता। वो अंजलि के पास रहने से सॉरी वो अंजलि के पास से हटने को तैयार नहीं था। आशीष जी बस उदास से बच्चों को देखते रहते। यश बस एक रोबोट की तरह ऑफिस से घर और घर से ऑफिस आता जाता। बाकी जो टाइम मिलता वो बच्चों की देखभाल में लग जाता। आशीष जी ने जब बच्चों को रिया के करीब देखा तो उन्होंने यश से दूसरी शादी की बात की। यश ने साफ इनकार कर दिया। आशीष जी ने भी जोर नहीं डाला। दिन गुजर रहे थे, बच्चे मुरझा गए थे। वो रोज़ रोज़ रिया के पास भी नहीं जा सकते थे और ना ही वहाँ रह सकते थे। एक रात अचानक एक रात अचानक ज़्यादा सोचने की वजह से आशीष जी को फिर से अटैक पड़ गया। यश उन्हें लेकर हॉस्पिटल भागा। विकास पहले से ही हॉस्पिटल में था। डॉक्टर ने उन्हें स्ट्रेस से दूर रहने के लिए सलाह दी। डॉक्टर का कहना था कि अगर वो इसी तरह स्ट्रेस में रहे तो उनकी जान को खतरा हो सकता है। यश पहले ही बहुत कुछ खो चुका था, पर अपने डैड को खोने को नहीं सोच सकता था। इसीलिए उसने हथियार डाल दिए और रिया के लिए हाँ कह दी, क्योंकि उसे यकीन था कि रिया इस रिश्ते के लिए कभी हाँ नहीं करेगी। यश की हाँ सुनते ही आशीष जी में जैसे जान सी पड़ गई थी। उन्होंने सूरज जी से फ़ौरन बात करी। सूरज जी पहले तो हैरान हुए, पर फिर कुछ सोचकर उन्होंने अपनी तरफ से तो हाँ कह दी, लेकिन आखिरी फैसला रिया का ही होगा ये भी बता दिया, जिसे आशीष जी ने फ़ौरन मान लिया। घर में हल्की फुल्की ही सही, लेकिन रिया की शादी की तैयारियां हो रही थी। कपड़े और गहने लाए जा रहे थे।
भले ही इस उत्साह और खुशी से नहीं, लेकिन फिर भी शादी थी और शादी को रीति रिवाजों के चलते ही पूरा किया जाना था। रिया बस खामोशी से ये सब देख रही थी। उसे अंजलि की शादी के दिन याद आ गए थे और वो एक बार फिर पास्ट में पहुंच गई। अंजलि ने विकास को हाँ बोल दिया था। विकास की खुशी दुगनी हो गई थी। अगले हफ्ते अंजलि और विकास की इंगेजमेंट कर दी गई थी। दोस्तों, इस कहानी के इस चैप्टर के एंड यहीं पे करती हूँ। कहानी आपको मज़ेदार लग रही हो तो प्लीज़ कहानी को जल्दी से लाइक कर दीजिए और पसंद आई हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नेक्स्ट चैप्टर आप लोगों से ना छूटे, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर सिलेक्ट कर देना ताकि जब भी कहानी अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को तुरंत मिल जाए और आप लोग कहानी पढ़ सकें।